मेरा नाम सैयद जाफ़र हुसैन, मैं Ahle Bait Junior College में हिंदी अध्यापक हूँ। आज हम Inter 1st Year का गद्य विविधा यानी नाइन में से पांचवा पाठ Khele To Aise Khelo, इसके बारे में जानकारी लेंगे। इसके लेखक हैं योगराज थानी। पहले उनका परिचय, उसके बाद पाठ। लेखक का परिचय। योगराज थानी की गिनती देश के महानतम खेल पत्रकारों में की जाती है। जो ये योगराज थानी है, उनका नाम जो पेपर्स में खेलों के बारे में लिखा जाता उन लोगों में से इनकी गिनती ली जाती। उन्हें खेल पत्रकारिता और खेल साहित्य की विकास यात्रा में अपना विशिष्ट योगदान देने वाले पत्रकार के रूप में जाना जाता है। क्या है खेल पत्रकारिता और खेल साहित्य, यानी पेपर में जो खेलों के बारे में जानकारी देते रहते वो, और खेल का साहित्य क्या है उसके बारे में और उसको डेवलप करने में जो इनका योगदान हमेशा रहा। इनका जन्म सन 1931 में हुआ। बाल साहित्य लेखक के रूप में 1953 से 1964 के बीच अपनी पहचान बनाने के बाद योगराज थानी ने हिंदी खेल पत्रकारिता में अनेक कीर्तिमान स्थापित किए हैं। क्या है, इनका जन्म तो 1931 में हुआ। इन बाल साहित्य लेखक के रूप में यानी बचपन से ही एक लेखक के रूप में 1953 से लेकर 1964 तक अपनी पहचान रख ली और हिंदी खेल पत्रकारिता में अनेक तरह की कीर्ति प्रदान कर लिए। वह लंबे समय तक विभिन्न पत्र पत्रिकाएं, आकाशवाणी और दूरदर्शन से जुड़े रहे। उनका निधन सन 2009 में हुआ। इन्हों क्या है, बहुत दिनों तक, लंबे समय तक, बहुत दिनों तक अनेक किस्म के पत्र और पत्रिकाओं में और आकाशवाणी रेडियो और दूरदर्शन से इन्हों जुड़े हुए रहे और इनका निधन यानी मृत्यु 2009 में हुई। थानी ने आहार व स्वास्थ्य शिक्षा, अंतर्राष्ट्रीय खेल और भारत, एशियाई खेल, एथलेटिक्स, बैडमिंटन, भारत के रत्न खिलाड़ी, क्रिकेट सीखो, हॉकी, खेल प्रशिक्षण नियम ज्ञानकोश, लोकप्रिय खेलों के नियम, सचित्र खेल नियम, सरल शिक्षा ज्ञान कोश, शारीरिक शिक्षा और खेल मनोविज्ञान, शारीरिक शिक्षा के तत्व, शारीरिक शिक्षा खेल एवं चिकित्सा शास्त्र, स्वास्थ्य शिक्षा, और रोग, टेबल टेनिस सीखो। विद्यालय में शरीर प्रशिक्षण, व्यायाम एवं खेलकूद, विकलांगों के लिए शारीरिक शिक्षा एवं खेलकूद, विश्व के प्रसिद्ध खिलाड़ी, महिलाओं और खेल, विश्व के प्रमुख खेल और खिलाड़ी, ये सब आहार से जुड़े हुए और अंतर्राष्ट्रीय खेलों से जुड़े हुए और एशियन से खेले हुए बैडमिंटन और कई तरीके से खेल के प्रशिक्षण और शरीर का विकास किस तरीके से होता, और क्या पतंगबाजी सीखो और टेबल टेनिस जैसे जो खेला है, ये खेलों के बारे में इनकी साहित्य की रचना की गई है। इसके अतिरिक्त उन्होंने अंग्रेजी में भी रचनाएं की। इसके अलावा हिंदी के अलावा उन्होंने अंग्रेजी में भी कई किस्म की रचनाएं की हैं। थानी की विशिष्ट शैली और उनकी सशक्त भावाभिव्यक्ति ने उन्होंने हिंदी खेल पत्रकारिता का एक मूल्यधन हस्ताक्षर बना दिया। क्या है इनकी जो विशिष्ट शैली है, तरीक़ा है, और इन्हों जो हिंदी साहित्य में जो पत्रकारिता करें वो पत्रकारिता ही इनको एक रास्ता बता दिया, एक नाम मशहूर करके रख दिया। उनकी इन पुस्तकों की सफलता का रहस्य विश्व प्रसिद्ध खिलाड़ियों से उनकी मित्रता थी। जो इनके ये मशहूर किताबें हैं उसमें इन्हों कामयाब हासिल होने की वजह यह है कि दुनिया भर के जो प्रसिद्ध मशहूर खिलाड़ियां हैं उनसे इनकी दोस्ती थी। यही कारण रहा कि उन्होंने खेल और खिलाड़ी की बारीकियों को बड़े ही सुंदर ढंग से अपनी लेखनी में अभिव्यक्त किया है। क्या है, इतने जनों से उनकी जानकारी रहने से, दोस्ती रहने से, वही कारण से इन्होंने क्या करा, खेल और खिलाड़ियों में जितनी भी बारीकियां हैं उसके बारे में सुंदर ढंग से व्यक्त किया है। उन्होंने कुश्ती से जुड़ी अनेक पुस्तकें लिखी और इस खेल के विकास में अपना बहुमूल्य योगदान दिया और कुश्ती से जुड़े हुए भी कई किताबें लिखे और इसकी वजह से भी इन्होंने बहुमूल्य बहुत कीमती योगदान इसमें दिए। आज खेल के क्षेत्र में कदम रखने के लिए किसी भी नौसैनिक के लिए योगराज थानी के पुस्तकें किसी संजीवनी बूटी से कम नहीं है। क्या है, आजकल कोई खिलाड़ी खेलने के लिए अगर से जा रहा, खेल के क्षेत्र में जा रहा, तो वो खिलाड़ी के लिए ये योगराज थानी के जो किताबें हैं वो उनके संजीवनी बूटी के तरह काम कर रहे हैं। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने भारत के राष्ट्रीय खेल हॉकी के जादूगर ध्यानचंद की आत्मकथा के सुंदर वर्णन किया है। क्या है, यहाँ पे जो आप कहानी जो लिखी हुई है वो कहानी जादूगर, हॉकी के जो जादूगर है ध्यानचंद, उनके बारे में, उनके आत्मकथा के बारे में यहाँ पे वर्णन किया गया है। अब पाठ में आएँगे। Khele To Aise Khelo. खेल के मैदान में धक्का मुक्की और मार थाड़ी की घटनाएँ होती रहती हैं। जो भी लोग खेल रहे हैं वो खेल में क्या कि धक्का मुक्की तो होते रहती है, मारम पीटी होते रहती। खेल में तो यह सब चलता ही है, हर एक खेल में भी ये चीज़ें धक्का मुक्की चलना, मारम पीटी होना, ये तो चल रहा। जिन दिनों हम खेला करते थे उन दिनों भी यह सब चलता था। यहाँ मैं यहाँ पे ध्यानचंद के बारे में बता रहे थे, उन्होंने भी जब खेलते थे जब भी ये सब चलता था। तो आइए मैं आज आपको अपने जीवन की एक दिलचस्पी घटना सुनाता हूँ। क्या है, जो हॉकी के खिलाड़ी हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो चली एक दिलचस्प घटना उसके बारे में यहाँ पे बता रहे हैं। सन 1933 की बात है, 1933 की ये बात उन्होंने बता रहे हैं अपने को। उन दिनों में पंजाब रेजिमेंट की ओर से खेला करता था। वो दिनों में पंजाब से मैं खेला करता था। एक दिन पंजाब रेजिमेंट और स्पेंसर एंड माइनर्स टीम के बीच मुकाबला हो रहा था। एक दिन ये दो टीम पंजाब रेजिमेंट और स्पेंसर के बीच मुकाबला हो रहा था। माइनर्स टीम के खिलाड़ी मुझसे गेंद छीनने की कोशिश करते, लेकिन उनकी हर कोशिश बेकार जाती। जो माइनर्स टीम है वहाँ के खिलाड़ी मुझसे गेंद खींचने की कोशिश करते, लेकिन वो कोशिश पूरी बेकार जा रही थी। इतने में एक खिलाड़ी ने गुस्से में आके हॉकी मेरे सिर पर दी मारी, मुझे मैदान से बाहर ले जाना गया। ये खिलाड़ी मुझे सर पे हॉकी से मारा और मैं मैदान से बाहर हो गया। थोड़ी देर बाद मैं पट्टी बांध के फिर मैदान में आ पहुंचा। थोड़ी देर के बाद फिर खेलने के लिए मैं सर पे पट्टी बांध लिया और मैदान में आया। आते ही मैंने उस खिलाड़ी की पीठ पर हाथ रखा कर कहा, तुम चिंता मत करो, मैं इसका बदला ज़रूर लूँगा। मेरे इतना कहते ही वो खिलाड़ी एकदम घबरा गया। इन्हों मैदान में आते ही वो खिलाड़ी फिर इसे देखने लगा, तो इन्हों उसके पीठ पे हाथ रख के ये कह रहे थे कि तुम चिंता करने की फिक्र मत करो, मैं इसका बदला ज़रूर ले, ले लूँगा। ये बात पे वो खिलाड़ी एकदम घबरा गया। अब वो हर समय मुझे ही देखता रहता कि मैं कब उसके सिर पर हॉकी मारने वाला हूँ। लेकिन वो जो खिलाड़ी हर बार मेरे तरफ देखता था कि कब मैं उसके सर पे हॉकी से मारने वाला हूँ। मैंने एक के बाद एक आनन फानन में छः गोल कर लिया। क्या है, मैं तो एकदम सोचते सोचते आनन फानन में एकदम छः गोल कर लिए। खेल खत्म होने के बाद मैंने फिर उस खिलाड़ी की पीठ थपथपाई और कहा, दोस्त, खेल में इतना गुस्सा अच्छा नहीं लगता। खेल हो जाने के बाद फिर मैं वो खिलाड़ी के पास जाके उनकी पीठ थपकते हुए कहा कि खेल में इतना गुस्सा अच्छा नहीं है, मैंने तो अपना बदला ले ही लिया है, मैं तो देखिए मेरा बदला तो मैं ले लिया, अगर तुम मुझे हॉकी ना मारते तो मैं तुमसे शायद दो ही गोलों से हारता, अगर से तुम मुझे हॉकी से नहीं मारते तो सिर्फ तुम्हें शायद दो गोलों से हराते थे, लेकिन अब छः गोलों से हरा दिए। वो खिलाड़ी सचमुच बड़ा शर्मिंदा हुआ, जो मारा तो खिलाड़ी है वो एकदम शर्मिंदा हो गया। तो देखो अब आपने मेरा बदला लेने का ढंग तो देख लिए, मेरा ढंग ये था बदला लेने का। सच मानो बुरा काम करने वाला आदमी हर समय डरता रहता है कि उसके साथ भी बुराई की जाएगी। सच में कहा गया तो बुरा काम करने वाला जो भी आदमी हमेशा डरते हुआ रहता, क्योंकि ये बुराई मेरे साथ भी हो सकती, ये डर वो आदमी के दिल में बैठा हुआ रहेगा। जहाँ भी जाता हूँ छोटे छोटे बच्चे अक्सर मुझे घेर लेते हैं और मुझसे मेरी सफलता का राज जानना चाहते हैं। कहाँ पे भी जाऊँ छोटे छोटे बच्चे आके मुझे अक्सर घेर लेते हुए रहते और मैं किस तरीके से जीत हासिल करता हूँ उसके राज जानने के लिए कोशिश करते हैं। मेरे पास सफलता का कोई गुरु मंत्र तो है नहीं, मेरे पास तो कुछ है ही नहीं ऐसा गुरु मंत्र। हर किसी से यही कहता कि लगन, साधना और खेल भावना यही सफलता के सबसे बड़े मंत्र हैं। मैं हर एक से भी एक ही बात बोलता हूँ कि खेल में लगन होना है, खेल में प्रैक्टिस होना है, खेल की भावना अपने में रहना है, यही बहुत बड़ा मंत्र है। मुझे ही देखिए, मेरा जन्म 1905 में प्रयाग के एक साधारण राजपूत परिवार में हुआ। ये जो हॉकी के खिलाड़ी है उनका जन्म 1905 में प्रयाग में एक साधारण राजपूत के परिवार में, फैमिली में हुआ। बाद में हम झांसी आकर बस गए। उसके बाद प्रयाग से झांसी में आके अपन हम लोग यहाँ पे बस गए। 16 साल की उम्र में मैं फर्स्ट ब्राह्मण रेजिमेंट में एक साधारण सिपाही के रूप में भर्ती हो गया। मेरे 16 साल की उम्र में मैं साधारण सिपाही भर्ती हो गया। क्या है, फर्स्ट ब्राह्मण रेजिमेंट में। उस समय तक मुझे खेल में कोई दिलचस्पी नहीं थी, जब तक मेरे को खेल के लिए कोई इंटरेस्ट नहीं था। लेकिन मेरी रेजिमेंट का हॉकी के खेल में बहुत नाम था। लेकिन मेरे जो रेजिमेंट है, मेरी जो टीम है, वो टीम में हॉकी का बहुत बड़ा नाम था। उस समय हमारे रेजिमेंट के सूबेदार मेजर तिवारी थे। उस समय हमारे बड़े रेजिमेंट के सूबेदार मेजर तिवारी थे। वे बार बार हॉकी खेलने के लिए कहते हैं, उन्हें बार बार हॉकी के लिए बोलते थे, खेलिए खेलिए बोल के। हमारी छावनी में हॉकी खेलने का कोई निश्चित समय नहीं था। जो हमारे रेजिमेंट में खेल खेलने के लिए कोई टाइम नहीं था। सैनिक जब चाहे मैदान में पहुंच जाता और अभ्यास शुरू कर देते। जो सिपाहियां हैं, सैनिक हैं, उन लोग कभी भी उन लोग मैदान में जाते और खेल खेलना शुरू कर देते, प्रैक्टिस कर लेना। उस समय मैं एक नौसैनिक खिलाड़ी था। क्या है, उस समय मैं नौ सिखाया खिलाड़ी था, यानी अभी पूरी प्रैक्टिस नहीं है, अधूरी प्रैक्टिस का खिलाड़ी था। जैसे जैसे मेरे खेल में निखार आता गया, वैसे वैसे मुझे तकनीकी भी मिलती गई। जैसे जैसे खेल में मेरे खेल में सुधार आते गया, अच्छा होते गया, वैसे मेरे को तरीके भी मिलते गए। 1936 ईस्वी में बर्लिन ओलंपिक में मुझे टीम का कप्तान बनाया गया। 1936 में बर्लिन के ओलंपिक में मेरे को टीम का कप्तान बनाया गया। उस समय मैं सेना में लास्ट नायक था। क्या है, वो टाइम पे you know सेना में नायक थे। बर्लिन ओलंपिक में लोग मेरे हॉकी खेलने के ढंग से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने मुझे हॉकी का जादूगर कहना शुरू कर दिया। जो बर्लिन में ओलंपिक्स हुए उसमें मेरा हॉकी का जो तरीक़ा देख के कई लोग मुझे हॉकी का जादूगर बोलना शुरू करें। इसका यह मतलब नहीं कि सारे गोल मैं खुद ही करता था। इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ के पूरे सारे गोल, हॉकी के जो पूरे गोल मैं ही करता था। मेरी तो हमेशा यही कोशिश रहती कि मैं गेंद को गोल के पास ले जाकर अपने किसी साथी खिलाड़ी को दे दूं ताकि उसे गोल करने के श्रेय मिल जाए। मैं को हमेशा यही कोशिश करता था कि कोई एक खिलाड़ी के पास, मेरे साथी खिलाड़ी के पास ये लेके जाके गेंद लेके जाके रखूं और गेंद मार के गोल करना और उसका नाम आ जाना। इसी खेल भावना के कारण मैंने जर्मनी के तानिशा हिटलर तक का दिल जीत लिया था। इसी वजह से, इसी कोशिश की वजह से मैं जर्मन के जो बादशाह हैं हिटलर, उनका भी दिल जीत लिया था। लोग कहते हैं कि उसने अपने किसी अधिकारी से यह पूछा था कि यह खिलाड़ी भारतीय सेना में किस पद पर है। यह हिटलर पूछते थे दूसरे लोगों से कि ये जो जादू का खिलाड़ी है, जादूगर है, इन्हों भारतीय सेना में कौन सी नौकरी कर रहा, कौन से पोस्ट पे हैं। जब उसे यह मालूम हुआ कि मैं लांस नायक हूँ तो उसने अपने उस अधिकारी से कहा कि उससे कहो कि वह जर्मनी आ जाए, मैं उसे मार्शल बना दूँगा। उसे जब इसकी नौकरी का पता चला, लांस में नायक है बोल के, तो वह अधिकारी से, दूसरे बड़े पोस्ट अधिकारी से बोल भी आए कि जर्मनी को आ जाइए और उसे वहाँ पे मैं मार्शल बना दूँगा। बर्लिन में ओलंपिक में हमें स्वर्ण पदक तो मिले ही, बर्लिन के ओलंपिक में इनको गोल्ड मेडल मिले थे, लेकिन हिटलर ने अपनी ओर से भी मुझे एक पदक दिया था, लेकिन हिटलर अपने तरह तरफ से एक गोल्ड मेडल दिया। इससे बड़ा गौरव किसी खिलाड़ी के लिए और क्या हो सकता है, इससे ज़्यादा कौन से भी खिलाड़ी के लिए क्या हो सकता। खेलते समय मैं हमेशा इस बात का ध्यान रखता था कि हार या जीत मेरी नहीं बल्कि पूरे देश की है। खेलते वक्त मैं ये सोच के खेलता था कि हार और जीत ये सब मेरे नहीं मेरे देश के लिए है। अब मैं आपको एक दूसरा संस्मरण सुनाता हूँ, यानी दूसरी याद मैं अब दिखा रहा हूँ। 15 अगस्त 1936 का दिन स्मरणीय था, यानी 15 अगस्त 1936 एक यादगार दिन था। सुबह सुबह हम लोग ड्रेसिंग रूम में एकत्र हुए। सुबह के टाइम हम लोग सब एक ड्रेसिंग रूम में थे। हर एक चेहरे पर एक विचित्र प्रकार का भय था और अभ्यास मैच की पराजय हर एक के दिल में दहशत बनी हुई थी। क्या है, हर एक चेहरे के ऊपर एक विचित्र डर था कि प्रैक्टिस मैच की जो हार हुई थी ये इन लोगों को डरा रही थी। हर व्यक्ति इस मैच के परिणाम के बारे में विचलित था। हर एक आदमी भी, ये टीम के हर एक मेंबर भी ये खेल के बारे में बहुत सोच रहे थे। फाइनल 14 अगस्त को खेला जाने वाला था, लेकिन उस दिन इतनी बारिश हुई कि मैदान में पानी, यानी फोर्टीन अगस्त के दिन ये मैच था, लेकिन उस दिन बहुत पानी पड़ने से मैदान में पानी भर गया था। तय हुआ कि फाइनल 15 अगस्त की सुबह खेला जाएगा और बाद में सोच लिए कि 15 अगस्त के दिन सुबह में खेला जाएगा। अभ्यास मैच में जर्मनी द्वारा एक चार से पराजय की कटु स्मृति और भीगे मैदान की प्रतिकूल परिस्थिति से भारतीय खिलाड़ी और भी निराश हो गए थे। जो 15 अगस्त के दिन खेलने के लिए जो प्रैक्टिस मैच में हार गए थे, एक चार से जर्मनी से हार गए थे वो, और ये भीगे हुए मैदान से डरते हुए इन लोग खिलाड़ियाँ पूरे निराश होकर बैठे थे।
टीम के मैनेजर पंकज गुप्ता भी बहुत चिंतित थे। जो टीम के मैनेजर पंकज गुप्ता है, उन्हें भी बहुत सोच रहे थे। पंद्रह अगस्त की सुबह चिंतित भारतीय टीम को ड्रेसिंग रूम में जब उन्होंने देखा, तब उन्हें टीम का हौसला बढ़ाने के लिए एक युक्ति सोची। पंद्रह अगस्त के दिन सुबह सुबह सब भारतीय ड्रेसिंग रूम में थे तो उनको देख के उन लोगों में एंकरेज करने के लिए एक प्लान सोचे। सहसा उन्होंने उस खिलाड़ियों के सामने तिरंगा झंडा रख दिया और मानो कहा दिया, इसकी लाज तुम्हारे हाथ में है। अब वो एक तिरंगा झंडा अपने हिंदुस्तान का झंडा लेके जाके उनके सामने रख दे के एक ही बात बोले कि ये अपनी इज्जत का सवाल है, आप रखना है। श्रद्धा से सभी ने उसी तिरंगा की तिरंगा को शाही सलाम दी और मैदान में उसी लाज रखने के लिए वीर सैनिकों की तरह उतर पड़े। सब जने ये श्रद्धा के से यानी इज्जत से उसके सामने सलाम किए, सर झुकाए और इसकी इज्जत रखने के लिए, देश की इज्जत रखने के लिए आगे बढ़े थे। भारतीय इस तरह खेले कि वे एक भारतीय इस तरह खेले कि वे आठ एक से विजयी हुए और अपने भारत के खिलाड़ियाँ इस तरीके से खेले कि आठ एक से उन लोग जीत हासिल किए। इस दिन सचमुच तिरंगा की लाज रही थी। इस दिन क्या है, पंद्रह अगस्त के दिन सचमुच तिरंगा की इज्जत रखी। उस समय कौन जानता था कि पंद्रह अगस्त ही भारत का स्वतंत्र दिवस बनेगा? वो टाइम पे कौन जानते थे कि पंद्रह अगस्त अपने को आज़ादी दिलाएगा? ये थी Khele To Aise Khelo पार्ट हॉकी के मशहूर जादूगर की कहानी। आज ये पार्ट यहाँ पे समाप्त।